असलाम अलेकूम, आज मैं आपके साथ में चिकन कलब सेंविच की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, हम इसे बिल्कुल रेस्टूरेंट रिस्टाइल बना करके तैयार करेंगे, बहुत ही मज़े के और टेस्टी ये बन करके तैयार होते हैं, इस्पेशली ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राय करें, अपने घर में बनाएं, अपने घरवालों को खिलाएं, इंशालला ये आपको आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा, तो चलिए आईए देखते, इसे बनाते कैसे हैं, यहाँ पे हम श्रेड़ चीज दाल देंगे, चीज मैने यहाँ पे हाफ कप ली हूँ, चीज की कॉंटिटी आप अपने हिसाब से ले ले, कम याजादा जितने आपको पसंद हो, इसे भी मैने ग्रेट करके ले ली हूँ यहाँ इस तरह से, और इसके अंदर ही साथी में 1 टी स्पुन ब्लैक पेपर पॉलर दाल देंगे हम, और इसके साथ में यहाँ पे हाफ कप मायोनीज दाल देंगे, मायोनीज की कॉंटिटी भी आप अपने हिसाब से ले ले, कम या जादा जितनी आपको पसंद हो, वह हिसाब से चीज और मायोनीज की कॉंटिटी ले ले ले, आप चाहे तो इसमें नम कर लेंगे यह देखे इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हमें मतलब इस तरह से सारी चीज़े हमारी अच्छी से मिक्स हो जाए यह देखे इस तरह से इसे अच्छे से mix करके हम इस तरह इसे एक side में रख लेते अभी और यहां पर मैंने bread का slyze ले लिए इस पर भी क की बटर लगा देंगे मैं अच्छी तरह हमें हर तरफ इसके बटर लगा देना इस तरह से यह देखें और दुसरी तरह में नहीं तरफ यह प्चे तरह přेहां व्यण हैां यह कंछीह ऑश्छीत फ़िट, वुस्गमें अच्छा ब्रेट सेक लेना है अच्छा ब्रेट, डिसमी ऐसे हमंते क्यों संद। तो फीर मोटशी निकालेंगे और विश्क झेम हम और विश्क रेखें अधीक फीशय सुछ है। चिकन को दाल कर लेंगे जो दूसरा ब्रेट का इसी उपपर करशानी जिशन नर्डिट आपने ग्रीन चथनी को नाइंगे और थोड़ा सा अमचुर पौडर दाल करके पीस लीती मिकसर में तो इसी तरह से आप भी ग्रीन चटनी को लगा ले अच्छे से फैला ले और उस पे एक चीज स्लाइज रख दे और फिर उसके उपर ब्रेट का स्लाइज रख ले लास्ट वाला और इस तरह से हमारी यह देख प्याज वगेरा आप वो भी रख सकते हैं मैंने यहां पर कुछ भी नहीं रखी हूँ मैंने इसे सिंपल बना करके यहां पर तयार करें हूँ इस तरह से आप अगर बच्चों को बना करके देंगे तो वो खा लेते हैं बहुत ही शौक से तो यह देखिए हमारी यहां पर क् पसंद आएगी वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे लाइक शेर करिए चाइनल पर नए हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब करिए साती में जो बैल आइकोन है उसे और पर प्रेस करिए जिससे क्या आने वाली मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे चलिए अला ाफीज